दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं busy accounting application software के अंदर आप किस तरीके से receipt Voucher Entry की ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड कर सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से अपनी पार्टी से एडवांस पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं, या फिर अगर आपने पहले से ही गुड्स को सेल किया हुआ है अपनी पार्टी को और बैलेंस अमाउंट आपको यहाँ पर रिसीव करना है तो आप किस तरीके से अमाउंट को रिसीव कर सकते हैं। इसके अलावा आज हम आपको ये भी बताएंगे कि आप किस तरीके से अपने रिसीवेबल अमाउंट को चेक कर सकते हैं कि आपको कितना पैसा किस किस पार्टी से रिसीव करना है अपने busy सॉफ्टवेयर के अंदर। तो चलिए इन सभी ट्रांजैक्शन को हम यहाँ पर किस तरीके से रिकॉर्ड करेंगे आइए जानते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर ना रहे, और अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन रहती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम इसका रिप्लाई जरूर देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, receipt वाउचर की एंट्री पास करने से पहले मैं सबसे पहले आपको अपना DayBook दिखाना चाहूंगा। इसके लिए हमें आना है डिस्प्ले पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखाई देगा account बुक, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा DayBook. इसको सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर इसे नो को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर F2 पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जितनी भी ट्रांजेक्शन्स यहाँ पर रिकॉर्ड की हैं वो सभी ट्रांजेक्शन्स हमें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें यहाँ पर receipt वाउचर की एंट्री पास करनी है। तो receipt में हम केवल अपने सन्ड्री डेबिटर से ही पैसे को रिसीव करते हैं। तो इस केस में आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने दो ट्रांजेक्शन्स यहाँ पर रिकॉर्ड की हैं सेल्स की, और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो अमाउंट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं तैंतीस हजार चालीस रुपए और two ninety two point zero five. ये अमाउंट हमें यहाँ पर अपनी पार्टी से रिसीव करना है। तो इसे रिसीव करने के लिए सबसे पहले मैं आपको रिसीवेबल अमाउंट दिखाना चाहूंगा। तो उसके लिए हम स्केप करके एक बार बाहर आएंगे। बाहर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा आउटस्टैंडिंग एनालिसिस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसको आपको सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर अमाउंट रिसीवेबल पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऑल अकाउंट्स पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप जैसे F2 की प्रेस करेंगे या फिर आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो बैलेंस अमाउंट है जो हमें इस पार्टी से रिसीव करना है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अमन कॉर्पोरेशन से हमें लेना है तैंतीस हजार चालीस रुपए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कृष्णा इंडस्ट्रीज से हमें लेना है two ninety two point zero five rupees. ये टोटल अमाउंट हमें यहाँ पर रिसीव करना है। टोटल अमाउंट आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप किस तरीके से receipt वाउचर की एंट्री पास करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ से स्कैप करके बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद हमें आना है ट्रांजेक्शन्स पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको receipt वाउचर दिखाई देगा, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस केस में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है ऐड का, जिसमें आप अपनी ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करेंगे। दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है मॉडिफाई का, जिसमें आपने जो भी ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड किए हैं उसमें आप मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं। और तीसरा आपको दिखाई दे रहा है लिस्ट का, यानी जितनी भी आपने ट्रांजेक्शन्स कर रखी हैं वो सारी ट्रांजेक्शन्स आप इस लिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर एक नई ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे।
ऐड ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड receipt वाउचर के नाम से आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हम अपनी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं वाउचर सीरीज में आपको मेन दिखाई दे रहा है, तो मेन रखते हुए हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आपको वो डेट लेनी है जिस डेट पर आप अपनी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर जो डेट है वो डाल देते हैं दो चार दो हजार चौबीस और इसके बाद एंटर प्रेस करें। एंटर प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं जीएसटी नेचर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा नॉट एप्लीकेबल का और दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई देगा एडवांस receipt का। तो दोस्तों एडवांस receipt के बारे में मैं आपको बता देना चाहूंगा कि यहाँ पर हम एडवांस receipt का तब इस्तेमाल करते हैं जब हम किसी पार्टी से एडवांस पैसा ले लेते हैं और सामान को बाद में हम उसके पास डिलीवर कराते हैं। तो यहाँ पर फिलहाल हम इसे नॉट एप्लीकेबल रखते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे क्योंकि हमारे केस में हमने यहाँ पर सामान सेल कर दिया है, हमें अपनी पार्टी से पेमेंट को रिसीव करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा D and C. D and C का मतलब है डेबिट एंड credit. यहाँ पर आपको credit या फिर डेबिट रखना होगा। तो यहाँ पर हम अपने केस में credit को रखेंगे। credit इसलिए रखेंगे क्योंकि जिस पार्टी से हम अमाउंट को रिसीव कर रहे हैं हमें यहाँ पर उस पार्टी का लेजर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर हम स्पेस प्रेस करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सभी लेजर्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो हमारे केस में हमें लेना था अमन से तैंतीस हजार चालीस रुपए, तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे अमन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अमन कॉर्पोरेशन दिखाई दे जाएगा, जो कि हमारा अंडर ऑफ सन्ड्री डेबिटर है, क्योंकि हम सन्ड्री डेबिटर से ही पैसे को रिसीव करते हैं और सन्ड्री क्रेडिटर जो होता है उसे हम पेमेंट करते हैं क्योंकि वो हमारा देनदार होता है और सन्ड्री डेबिटर जो होता है वो हमारा लेनदार होता है, यानी हमारा कस्टमर होता है। तो यहाँ पर हम अमन कॉर्पोरेशन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं credit अमाउंट आपसे पूछा जा रहा है कि आपने कितना पैसा अमन कॉर्पोरेशन से यहाँ पर रिसीव किया है। तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं थ्री थ्री जीरो फोर जीरो, यानी हम टोटल अमाउंट यहाँ पर अमन कॉर्पोरेशन से रिसीव करने वाले हैं। इसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसे कहा जाता है bill by bill adjustment of amount window. अब इस विंडो का क्या इस्तेमाल किया जाता है, तो दोस्तों इस विंडो का इस्तेमाल किया जाता है हमारी जितनी भी ट्रांजेक्शन्स होती हैं परचेज, सेल या पेमेंट receipt, इन सभी अमाउंट्स को ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट करता है। कैसे करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेथड्स आपको दिखाई दे रहा है। तो मेथड्स में जैसे आप यहाँ पर अपने कीबोर्ड से स्पेस की को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है एडजस्टमेंट का और दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है न्यू रेफरेंस का। अगर आप यहाँ पर पार्टी से एडवांस पैसा रिसीव कर रहे हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर न्यू रेफरेंस रखना है, और अगर आपने पार्टी को पहले से ही सामान बेच रखा है जिसमें आपका अमाउंट आपको रिसीवेबल दिखाई दे रहा है तो उस केस में आपको यहाँ पर एडजस्टमेंट रखना है, क्योंकि आप उस अमाउंट को यानी जो आपने सामान यहाँ पर बेचा है उस अमाउंट को इस अमाउंट से एडजस्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम एडजस्टमेंट को रखते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे।
आगे बढ़ते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको आपका रेफरेंस नंबर देना होगा। तो जैसे ही आप यहाँ पर स्पेस की प्रेस करेंगे तो इस पार्टी का यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट अमाउंट दिखाई दे जाएगा। यानी कि पार्टी को अगर आपने कई बार सेल कर रखा है और उसका कुछ अमाउंट आपका ड्यू है तो वो सभी ड्यू अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि इस पार्टी से आपको अभी और कितना पैसा रिसीव करना है। तो दोस्तों इस केस में आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें जो इस पार्टी से पैसा रिसीव करना है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा तैंतीस जीरो फोर जीरो, यानी तैंतीस हजार चालीस रुपए का अमाउंट हमें इससे रिसीव करना है। तो इसी एडजस्टमेंट को सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने तैंतीस हजार चालीस रुपए का अमाउंट आपको रिफ्लेक्ट कर जाएगा, जो कि आपका credit साइड में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने एक चार दो हजार चौबीस का यहाँ पर ड्यू डेट रखा हुआ था, जिससे आपको इससे पैसा रिसीव करना था, यानी जिस डेट पर आपने सेल ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड की थी वो डेट भी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। इसको सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर शॉर्ट नरेशन आपको दिखाई देगा। इसके बारे में अगर आप यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर नरेशन लिख सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर इस नरेशन को छोड़ते हुए यहाँ से स्किप करेंगे और यहाँ पर आपको दिखाई देगा डेबिट का एक ऑप्शन, यानी कि यहाँ पर पार्टी आपकी credit हो गई है जिसके पास से अमाउंट चला गया है और हमारे पास पैसा रिसीव हुआ है, तो इस केस में हम यहाँ पर डेबिट होंगे गोल्डन रूल के हिसाब से, यानी डेबिट एंड credit रूल के हिसाब से। तो हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए यहाँ पर स्पेस की प्रेस करते ही आपको यहाँ पर दिखाई देगा कैश का एक लेजर। तो दोस्तों यहाँ पर कैश का जो लेजर होता है वो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर बना होता है, जो कि under of cash in hand होता है। अगर आप पार्टी से पैसा bank के माध्यम से रिसीव कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपना bank का एक लेजर क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर हम एक bank का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। तो bank का लेजर क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर अपने कीबोर्ड से प्रेस करने वाले हैं F3। जैसे हम यहाँ पर F3 प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने ऐड account मास्टर की विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हमें अपने bank account का एक लेजर क्रिएट करना होगा। तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं लाइक HDFC bank और उसके बाद इसे अंडर ऑफ डाल देंगे हम लोग bank account. Bank account डालते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका ओपनिंग और प्रीवियस बैलेंस आपको दिखाई देगा। तो हम यहाँ पर कुछ भी डिटेल्स यहाँ पर फिल नहीं कर रहे हैं, आपको इसे एंटर एंटर करके इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है, या फिर आप चाहें तो यहाँ पर डायरेक्टली सेव वाले बटन पर क्लिक कर सकते हैं। सेव वाले बटन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो अमाउंट है वो आपके HDFC bank में यहाँ पर डेबिट हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर इसे एंटर करके इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो लॉन्ग नरेशन भी आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। उसके बाद हम इसे एंटर एंटर करके इसे यहाँ से सेव कर देंगे। तो दोस्तों इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो एंट्री है वो यहाँ पर पास हो चुकी है। इसी तरीके से हमारा एक और अमाउंट बचा था 292.05 का, जो कि हमें कृष्णा इंडस्ट्रीज से यहाँ पर रिसीव करना था। वो ट्रांजैक्शन भी हम यहाँ पर रिकॉर्ड कर लेते हैं कैश के माध्यम से। तो चलिए उसके लिए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए नॉट एप्लीकेबल रखते हुए यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे कृष्णा। कृष्णा इंडस्ट्रीज को सेलेक्ट करते हुए हमारा जो अमाउंट था वो 292.05 पैसा था। उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। मेथड ऑफ एडजस्टमेंट में हम यहाँ पर स्पेस की प्रेस करेंगे और यहाँ पर एडजस्टमेंट को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। रेफरेंस नंबर में वापस से आपको स्पेस की प्रेस करना है। यहाँ पर आपको अपना अमाउंट दिखाई दे जाएगा। इसको सेलेक्ट करते हुए आपको एंटर प्रेस कर देना है और यहाँ पर आपको ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आप देख सकते हैं आपका शॉर्ट नरेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप चाहें तो अपनी सुविधा अनुसार यहाँ पर नरेशन को टाइप कर सकते हैं।
फिलहाल हम यहाँ पर विदाउट नरेशन टाइप करते हुए आगे बढ़ेंगे और डेबिट साइड में हम यहाँ पर एचडीएफसी बैंक की जगह पर हम यहाँ स्पेस की प्रेस करते हुए कैश इन हैंड सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम इसे यहाँ पर एंटर एंटर करके इस ट्रांजेक्शन को यहाँ पर रिकॉर्ड कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने दोनों अमाउंट यहाँ पर रिसीव कर लिया है। रिसीवेबल अमाउंट के अंदर हमारा यहाँ पर कोई भी अमाउंट अब रिफ्लेक्ट नहीं होना चाहिए, तो इसे एक बार हम चेक करते हैं। चेक करने के लिए हम यहाँ पर स्पेस की प्रेस करते हुए पीछे जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको डिस्प्ले का ऑप्शन दिखाई देगा, आउटस्टैंडिंग एनालिसिस दिखाई देगा। इसको सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं अमाउंट रिसीवेबल का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इसको सेलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे, ऑल अकाउंट्स को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर F2 की प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कोई भी अमाउंट यहाँ पर आपका बैलेंस नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि हम टोटल अमाउंट यहाँ पर रिसीव कर चुके हैं। इसके बाद हम यहाँ एस्केप की प्रेस करते हुए यहाँ से बाहर आ जाएंगे। साथ ही दोस्तों हम यहाँ पर आपको अपना DayBook भी दिखाना चाहेंगे, तो इसके लिए हम यहाँ पर डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में आएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अकाउंट्स बुक दिखाई देगा। इसको सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर DayBook पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको नो रखते हुए आगे बढ़ जाना है और उसके बाद यहाँ पर ओके वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो भी अभी receipt की ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड की थी वो ट्रांजेक्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगी, जिसमें कि हमने यहाँ पर अमन कॉर्पोरेशन से तैंतीस हजार चालीस रुपए का अमाउंट रिसीव किया था और कृष्णा इंडस्ट्रीज से हमने 292.05 का अमाउंट यहाँ पर रिसीव किया है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप किसी पार्टी से एडवांस पैसा रिसीव करते हैं तो वो ट्रांजेक्शन आप किस तरीके से रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ से एस्केप की करते हुए एक बार बाहर आ जाएंगे और यहाँ से वापस से आएंगे ट्रांजेक्शन्स पे, receipt पे और यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ऐड ऑप्शन पर क्लिक करते हुए हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको लेना है एडवांस receipt. एडवांस receipt लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं credit अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर आप किसी नई पार्टी से मान लीजिए एडवांस पैसा रिसीव कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर एक लेजर क्रिएट करना होगा उस पार्टी का। तो यहाँ पर हमें F3 की प्रेस करना है और यहाँ पर एक पार्टी का लेजर क्रिएट कर लेना है। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं सुबोध कांत के नाम से एक लेजर और इसे अंडर ऑफ डालेंगे हम लोग सेंट्री डेबिटर। सेंट्री डेबिटर रखते हुए बाकी की सारी डिटेल्स मैं ऑलरेडी पिछली वीडियोस में बता चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर के इन सभी चीजों के बारे में अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर इसे सेव करेंगे और सेव करने के बाद इसे यहाँ पर यस कर देंगे। यस करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं credit अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर रिसीव करने वाले हैं 5000 अमाउंट और उसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे। एंटर की प्रेस करते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं मेथड ऑफ एडजस्टमेंट में अगर हम स्पेस की प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेथड ऑफ एडजस्टमेंट आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि हमने इस पार्टी का भी कोई भी ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड नहीं किया है। हम यहाँ पर इसकी बिल्कुल फ्रेश एंट्री पास कर रहे हैं, इसलिए आपको यहाँ पर न्यू रेफरेंस दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पर न्यू रेफरेंस को रखते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आपको अपना रेफरेंस नंबर टाइप कर देना है। तो यहाँ पर हम अपना रेफरेंस नंबर टाइप कर देते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं excel slash one zero one और उसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका अमाउंट आपको रिफ्लेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर ड्यू डेट आपको रिफ्लेक्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आप यहाँ पर चाहें तो अपना शॉर्ट नरेशन टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक शॉर्ट नरेशन टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एडवांस रिसीव और उसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे। डेबिट में आप चाहें तो यहाँ पर कैश रख सकते हैं, अगर कैश के माध्यम से आप पैसा रिसीव कर रहे हैं, या फिर आप चाहें तो bank भी रख सकते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी रखना चाहें यहाँ पर रख सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर bank को रखते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और इस ट्रांजेक्शन को यहाँ से रिकॉर्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर सेव वाले बटन पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं allocation of advance with GST का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको वही रेफरेंस नंबर टाइप कर देना है। तो हम यहाँ पर Excel slash one zero one type करते हुए इसे यहाँ पर सेव कर देंगे। तो दोस्तों इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपनी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड कर लिया है। स्कैप की प्रेस करते हुए हम फिर से एक बार बाहर जाएंगे और यहाँ से हम डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर आने के बाद अकाउंट्स बुक और यहाँ पर DayBook को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर नो करेंगे और यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो ट्रांजेक्शन था वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, जो हमने पांच हजार रुपए यहाँ पर सेव किया है। इसको जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी वो ट्रांजेक्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी पार्टी से पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं और इसके अलावा आप चाहे तो उस पार्टी से एडवांस पेमेंट को भी आप यहाँ पर रिसीव कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप receipt वाउचर ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड यहाँ पर कर सकते हैं busy के अंदर। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।